So hi guys, welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोग का जो कंस्ट्रक्शन साइट है उसमें जो brickwork या plaster work होता है उसमें जो <clears throat> mortar का यूज़ होता है उसमें Cement और Sand का जो क्वांटिटी लगेगा वो आप लोग कैसे निकाल सकते हैं। मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आप लोगों को बताया था कि कंस्ट्रक्शन साइट में जो concrete वर्क होता है उसमें Cement Sand एग्रीगेट कितना लगेगा उसको कैसे निकाल सकते हैं आप लोग। तो वो वीडियो को भी एक, एक बार चेकआउट कर लेना और ये वीडियो को भी एंड तक देखना। I hope ये पूरा वीडियो देखने से आपका जो क्लियर डाउट रहता है इस ये सब टॉपिक को लेके वो पूरा क्लियर हो जाएगा। ओके, और वीडियो अगर पसंद आए तो एक लाइक कर देना। तो वीडियो को शुरू करते हैं। और ये सब जो नॉलेज है ना गाइज, आप लोग जो फ्रेशर इंजीनियर आप लोग जो निकलते हैं, मान लीजिए कॉलेज से पास आउट होके, तो आप लोग जो साइट में जाते हैं तो आप लोगों को ये सब चीज़ें मालूम रहना चाहिए, क्योंकि जा, आगे जाके अगर पता नहीं रहेगा तो आप ही लोगों को प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा उसको लेके। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना, ठीक। तो मान लीजिए हम लोग क्या करेंगे कि जो brickwork होगा उसका डायमेंशन <coughs> पहले लिख लेंगे। ओके, तो मेरा जो डायमेंशन है 4.5 मीटर लेंथ, 2.8 मीटर विड्थ और 0.200 मीटर मेरा थिकनेस। तो ये हो गया 2.52 एम क्यूब, इतना मेरा टोटल क्वांटिटी। इसका जो वॉल्यूम है brickwork का, इसका टोटल वॉल्यूम मिल गया। ओके, लेंथ विड्थ थिकनेस। तो हम लोग पहले क्या करेंगे, स्टैंडर्ड साइज ऑफ ब्रिक। ये आप लोग सबको पता होगा, जो डिप्लोमा हो या बीटेक हो सबको पता होगा। Standard size of brick 19 centimetre into 9 centimetre into 9 centimetre. Modular size of brick 20 centimetre into 10 centimetre into 10 centimetre. अब बहुत लोगों को इसमें कन्फ्यूजन रहता है स्टैंडर्ड साइज क्या है और मॉडुलर साइज क्या है। मान लीजिए ये आपका एक खाली ब्रिक है, ओके, तो इसका जो आपका डायमेंशन है वो होगा आपका स्टैंडर्ड साइज, ठीक। और मॉडुलर साइज होगा कि मान लीजिए आप लोग इसमें brickwork कर रहे हैं, ठीक, ये एक ब्रिक है, ये एक ब्रिक है, दोनों को ज्वाइंट कर रहे हैं ना, तो बीच में आप क्या दे रहे हैं, ये बीच में आपका आ रहा है mortar, फिर इसके बीच में आ रहा है mortar. तो ये एक ब्रिक और उसके साथ में जो mortar लग रहा है उसके चारों साइड में, तो उसको लगने से उसको mortar ऐड हो रहा है ना, उसमें इसके नीचे ऐड हो रहा है, ऊपर ऐड हो रहा है, चारों साइड में mortar ऐड हो रहा है। तो ये सब ऐड करके जो डायमेंशन आपको मिलता है वो आपका होता है मॉडुलर साइज ऑफ ब्रिक। तो ये कितना होगा, 20 centimetre to 10 centimetre to 10 centimetre, मतलब चारों साइड में ये स्टैंडर्ड साइज 19 सेंटीमीटर है और बढ़ के कितना हुआ 20 सेंटीमीटर। तो चारों साइड में कितना ऐड हो रहा है, हर एक साइड में एक एक सेंटीमीटर ऐड हो रहा है। ओके, एक एक सेंटीमीटर का mortar हर साइड में ऐड हो रहा है, ठीक। तो अपन नेक्स्ट क्या करेंगे, रेशियो ऑफ mortar. Mortar का जो रेशियो है अपन जो यूज़ करेंगे brickwork के लिए, उसका रेशियो कितना है, वन इस टू फोर। अपना जो I S code बोलता है कि आप लोग जो mortar यूज़ करेंगे उस, उसका जो रेशियो होगा वो होना चाहिए one is to three to one is to six के बीच में। ओके, तो फिर अपन क्या करेंगे, निकालेंगे पहला चीज़ volume of one brick without mortar. Without mortar मतलब nine centimetre nine centimetre nine centimetre, इसके जो डायमेंशन है इसको अपन क्या करेंगे, मीटर में कन्वर्ट करके निकालेंगे। तो क्या निकलेगा, point nineteen into point zero nine into point zero nine, कितना निकला अपना, point zero zero one five three nine. Okay, ये होगा एक ब्रिक का वॉल्यूम विदाउट mortar. फिर दूसरा क्या निकालेंगे, volume of one brick with mortar, वही ट्वेंटी सेंटीमीटर मॉडुलर साइज हो गया ना, mortar के साथ आने से मॉडुलर साइज, तो वही ट्वेंटी सेंटीमीटर सबको सब वो मीटर में कन्वर्ट करेंगे। Point twenty into point ten into point ten कितना निकला, point zero zero two metre cube. Okay, फिर अपन नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, number of bricks required to cover 2.52 M cube volume. अब ये स-, अब ये जो पॉइंट है ये समझने वाला पॉइंट है, ओके, थोड़ा ध्यान से सुनना। क्या है कि अपन जो ये 2.52 ये टोटल जो इसका वॉल्यूम है ये है 2.52 एम क्यूब, ठीक। तो ये वॉल्यूम को कवर करने के लिए अपने को कितना ही ब्रिक का रिक्वायरमेंट होगा ये निकालेंगे। तो ये जो वॉल्यूम कवर करेंगे उसमें खाली ब्रिक का रिक्वायरमेंट निकालने से नहीं होगा ना, क्योंकि अपन तो निकालते टाइम साथ में ये ब्रिक के साथ जो mortar ऐड होगा उसको भी निकालेंगे, तभी ना आपका वो होगा, क्योंकि बिना mortar के तो आपका ब्रिक जॉइंट नहीं खाएगा ना, और ये जो बीच में जो एक सेंटीमीटर गैप रहेगा अल्टीमेटली आपका ब्रिक बढ़ जाएगा। तो उसको कैसे निकालेंगे, उसको निकालने के लिए 2.52 ये टोटल वॉल्यूम डिवाइडेड बाय 0.002 ये होगा आपका वन ब्रिक का वॉल्यूम विथ mortar. ओके, एक ब्रिक का वॉल्यूम विथ mortar डिवाइड करेंगे तो कितना निकला अपना 1260 नंबर्स, इतना नंबर का ब्रिक खाएगा इस 2.52 एम क्यूब वॉल्यूम को फिल करने के लिए। मतलब ये 2.52 एम क्यूब वॉल्यूम को फिल करने के लिए 1260 ब्रिक लगेगा और सात 1260 ब्रिक और mortar लगेगा। ओके, ये मान लीजिए एक ब्रिक और साथ में mortar, मतलब ये पूरा वॉल्यूम कवर करेगा इतना, इतना नंबर में। ओके, अपन नेक्स्ट क्या, क्या है, volume covered by 1260 number bricks without mortar in 2.52 volume. Okay, तो 1260 नंबर का ब्रिक लगेगा इतना इसमें, तो 1260 इंटू वॉल्यूम क्या लिखा है, विदाउट mortar जो ब्रिक होगा वो, तो विदाउट mortar का ब्रिक कितना है, point zero zero one five three nine, बारह सौ साठ multiplied by point zero zero one five one five three nine कितना हुआ, one point nine three nine M cube. ये पॉइंट को ठीक से पढ़ना। वॉल्यूम कवर्ड बाय बारह सौ साठ नंबर ब्रिक्स विदाउट mortar, मतलब जो 1260 नंबर का ब्रिक है, ये जो 1260 नंबर का ब्रिक लगेगा यहाँ में, हम्म, मान लीजिए ये जो 1260 नंबर का मेरा ब्रिक लगेगा यहाँ में, तो ये जो वॉल्यूम कवर करेगा mortar के अलावा, mortar को छोड़ के जो ब्रिक कवर करेगा ये वॉल्यूम, तो वो निकालना है। तो 1260 नंबर का ब्रिक इंटू एक ब्रिक का वो डायमेंशन क्या है mortar, mortar को छोड़ के point zero zero one five three nine, ये मल्टीप्लाई कर देने से कितना आया one point nine three nine M cube. फिर क्या है अपना है volume covered by mortar in 2.52 M cube volume, मतलब ये वॉल्यूम में जो अपन अपना जो mortar लगा है उसका वॉल्यूम निकालना पड़ेगा अपने को, ठीक। इसका वॉल्यूम निकालने से के लिए क्या निकालेंगे, टोटल वॉल्यूम कितना है अपना 2.52, माइनस अपन कर देंगे ईंट का जो वॉल्यूम है, जो इतना ईंट लगा है उसका वॉल्यूम माइनस कर देने से अपना mortar का वॉल्यूम निकल जाएगा। तो टोटल वॉल्यूम है 2.52 माइनस ईटा का वॉल्यूम, mortar को छोड़ के खाली ब्रिक का वॉल्यूम कितना आया 1.939।
ओके, तो ये माइनस कर देने से कितना आया, point five eight zero M cube, इतना वॉल्यूम का अपना mortar लगेगा। अभी ये वॉल्यूम क्या है, वेट वॉल्यूम, ठीक। ये तो अपना इसमें क्योंकि Cement भी है, Sand भी है और पानी भी है, तो ये वेट वॉल्यूम आ गया। और अपन को निकालना है Cement और Sand कैसे निकालेंगे, ड्राई में निकालेंगे, तो अपन ड्राई वॉल्यूम निकालेंगे। तो ड्राई वॉल्यूम निकालने के लिए पॉइंट फाइव एट जीरो ये आ गया weight volume, weight volume plus thirty three percent of weight volume, समझे। जैसे concrete के टाइम में बोला था आपको weight volume plus fifty four percent of weight volume रहता है ना, तो इसमें क्या होता है thirty three percent of weight volume. तो फाइव एट्टी और फाइव एट्टी का थर्टी थ्री परसेंट कितना आया, पॉइंट वन, वन नाइन वन। तो five, point five eighty plus point one nine one कितना आया, point seven seven one M cube. इतना एम क्यूब का mortar लगा, लगेगा ड्राई वॉल्यूम में, इतना एम क्यूब का mortar लगेगा अपना इसमें brickwork के लिए, ठीक। अभी इसका, इसमें जो Cement और Sand यूज लगेगा अपना वो अपन निकालेंगे, ठीक। तो अपन क्या करेंगे उसके लिए, सम ऑफ द रेशियो कितना है, one is to four, one plus five four is equals to five, ये आ गया अपना सम ऑफ द रेशियो। तो फिर Cement का निकालेंगे, तो लास्ट वीडियो में जैसे निकाले थे उसमें का भी प्रोसीजर सेम ही है, वन ये Cement का एक पार्ट, ओके, फिर पॉइंट सेवन सेवन वन ये आ गया अपना <coughs> वॉल्यूम, ठीक, फिर divided by five total part, sum of the ratio, okay. तो अपन को इसको, इसको जब करेंगे तो क्या कितना निकलेगा, point one five four M cube, इतना एम क्यूब का Cement लगेगा। Cement तो अपन एम क्यूब में निकालते नहीं है, कैसे निकालते हैं, या तो केजी या तो बैग। तो केजी में निकालने के लिए चौदह सौ चालीस से उसको मल्टीप्लाई कर देंगे। अभी वो फोर्टीन हंड्रेड फोर्टी क्या है, density of cement, density of cement कितना है, fourteen hundred forty K G per M cube. तो one five four into fourteen hundred forty K G per M cube, M cube cancel हो जाएगा तो कितना निकलेगा, पॉइंट टू, दो सौ बाईस पॉइंट थ्री सिक्स के जी, इतना के जी का Cement निकलेगा। अभी Cement भी के जी में भी निकालने से नहीं होगा क्योंकि उसको बैग में निकालना पड़ेगा, तो डिवाइडेड बाई फिफ्टी, मतलब one bag of cement is equals to कितना है, फिफ्टी के जी। तो दो सौ बाईस point thirty six K G divided by fifty K G कितना हुआ है, four point four four bags, इतना बैग Cement लगेगा अपना पॉइंट सेवन सेवन वन mortar में। मतलब इस brickwork करने के लिए अपना जो mortar लगेगा कितना है, पॉइंट सेवन सेवन वन, उसमें जो Cement लगेगा वो कितना लगेगा, four point four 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 bags, okay. और अपन नेक्स्ट निकालते हैं Sand, Sand में भी वही है, फोर क्या है, ये फोर पार्ट ऑफ Sand, फिर point seven seven one volume of concrete, volume of mortar, mortar, फिर फाइव, ये five part sum of the ratio, okay. तो कितना आया, six point six one six M cube, मतलब point six one six C M, इतना सी एम बाली लगेगा। फिर इसमें क्या करेंगे अपन, उसको अगर केजी में निकालना है तो डिवाइडेड मल्टीप्लाइड बाई सोलह सौ के जी पर एम क्यूब। ये क्या है, डेंसिटी ऑफ Sand कितना है, पंद्रह सौ पचास से लेकर सोलह सौ के जी पर एम क्यूब। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये I S code बोल रही है आपका जो <clears throat> I S code है उसमें दिया हुआ है, आप लोग एक बार चेक कर लेना। फिर ये जो मल्टीप्लाई करेंगे कितना आया, nine eighty six point eight eight K G. अपन ज़्यादातर उसको क्या सैंड में को किसमें निकालते हैं, सी एम में निकालते हैं, वही है point six one six C M और सैंड लगेगा। और Cement कितना लगेगा, four point four four bag cement लगेगा। ओके, तो आप मैं एक बार पूरा दिखा देता हूँ, आप लोग एक बार उसको अगर हो सके तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आप लोग काम में आएगा। ओके, तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।